हाय बच्चों, कैसे आप लोग? चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज के लेक्चर में हम आपको फुल्ली ग्लास डोर पढ़ाएंगे। इससे पहले ऑलरेडी हम पैनल डोर आपको कंप्लीट करा चुके हैं, ठीक है। तो fully glazed door हम आपको यहाँ पर कवर कराएंगे, ठीक है। क्वेश्चन आपको ऐसे ही पूछा जाएगा जैसे हर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। एज्यूम सुटेबल साइज आपको खुद ही मानना पड़ता है, ठीक है। चाहे स्टैंडर्ड आपको फ्रेम साइज मानना हो, वर्टिकल पोस्ट, वर्टिकल है सॉरी हेड मानना हो, तो ये सारी चीजें आपको माननी होती है। तो क्वेश्चन को हम सबसे पहले रीड कर लेते हैं। क्वेश्चन आपको कैसे दिया जाएगा? क्वेश्चन आपको दिया जाएगा draw the front elevation and sectional plan of a fully glass door. आपको क्या पूछा गया? fully glazed door पूछा गया है। तो आपको सबसे पहले एज्यूम कर लेना है size, assume suitable size, assume suitable size. तो हम साइज ले लेते हैं, पहले तो हम फ्रेम का साइज ले लेते हैं। फ्रेम, फ्रेम हम स्टैंडर्ड लेते हैं, फ्रेम साइज जो हम लेते हैं स्टैंडर्ड लेते हैं। फ्रेम साइज हम क्या लेते हैं? 1.20 मीटर मल्टीप्लाई 2.10 मीटर, ये हमारा फ्रेम का साइज होता है, ठीक है। और इसमें हमारा क्या रहता है? Vertical post, vertical post, vertical post जो हम लेते हैं 80 M M multiply 100 M M. Same रहता है हमारा हेड, हेड का साइज भी यही रहता है हमारा 80 एम एम मल्टीप्लाई 100 एम एम, ठीक है। हेड का साइज भी हमारा ये रहता है। हॉर्न हम कितना लेते हैं? हॉर्न, हॉर्न, हॉर्न हम लेते हैं 150 एम एम टू 200 एम एम, हॉर्न हम लेते हैं इतना, ठीक है। अब हम यहाँ पर नीचे देखते हैं कि हमें जो हम ग्लास में ग्लास फिट करेंगे, किस किस में फिट करेंगे हम, जैसे टॉप रेल लगाते हैं, लोक रेल लगाते हैं और बॉटम रेल लगाते हैं, ऐसे ही हमें और क्या चाहिए होता है, ठीक है। ऐसे ही हमें क्या चाहिए होता है? Top rail. Top rail size क्या लेंगे हम टॉप रेल का? टॉप रेल का हम साइज क्या लेते हैं? 100 एम एम मल्टीप्लाई 40 एम एम। अब हम लेते हैं bottom rail, bottom rail, bottom rail का हम साइज क्या लेते हैं? 200 M M, 200 M M multiply 40 M M. 40 M हमारी क्या होती है? थिकनेस ऑफ लीफ, पल्ले की जो थिकनेस होती है उसी के इक्वल हम ये लेते हैं, ठीक है। अब हम लेते हैं यहाँ पर lock rail, lock rail, lock rail, lock rail का साइज हम कितना लेते हैं? देखो हम सेम ले लेते हैं 200 एम एम मल्टीप्लाई 40 एम एम, ठीक है, ये हम लेते हैं। और साइड साइड में हम क्या लेते हैं? देखो यहाँ पर मैंने एक चीज आपको ना, यहाँ पर जो मैंने स्टाइल बताए थे, क्या बताए थे? स्टाइल, स्टाइल, ये ध्यान दे लेना। आपके दो स्टाइल होते हैं, दो स्टाइल होते हैं, तो वहां पर उसको चेंज कर लेना। जो मैंने पहले ऑलरेडी क्वेश्चन करा चुका हूं, तो वहां पर मैं बार बार मीटिंग स्टाइल बोल रहा था, जहां पर मैं मीटिंग स्टाइल बोल रहा था वो क्या होता है, हमारा हैंगिंग स्टाइल होता है, ठीक है। क्या होता है हैंगिंग स्टाइल? वो कोई ये क्वेश्चन मैं कराऊंगा तो यहाँ पर हम सारी चीज कवर कर देंगे। क्या हैंगिंग स्टाइल, एक होता है आपका hanging style, hanging style, hanging style हम कितना लेते हैं? 100 एम एम मल्टीप्लाई 40 एम एम। एक होता है हमारा मीटिंग स्टाइल, क्या होता है? मीटिंग स्टाइल, ठीक है। मीटिंग स्टाइल हम कितना लेते हैं? Hundred M M multiply forty M M. देखो हैंगिंग स्टाइल क्या होता है, जो आपका वर्टिकल पोस्ट होता है उससे बिल्कुल अटैच होकर जो आप क्या पैनल का जो स्टाइल लगाते हैं वो हैंगिंग स्टाइल होता है, और जो मिड पॉइंट पर लगता है वो मीटिंग स्टाइल होता है। जो मिड पॉइंट पर लगता है, दो पल्ले हैं, दोनों पल्लों को जैसे वो जोड़ते हैं तो जो बीच के भी दोनों कैसे होते हैं, वे मीटिंग स्टाइल होते हैं। तो वहां पर ध्यान रखना, वो स्टाइल हमारा कैसा होता है, हैंगिंग स्टाइल होता है। वो चीज चेंज कर लेना। जहां पर मैं लिख रहा था, जब हमने सेक्शन बताया था वर्टिकल सेक्शन आपको पैनल डोर में, पैनल डोर में वर्टिकल सेक्शन बताया था तो मैं मीटिंग स्टाइल लिख रहा था, उसको हैंगिंग स्टाइल लिख लेना, ठीक है। तो बस इतना सा चेंज करना है, नहीं तो क्वेश्चन आपका बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है और एक्यूरेट क्वेश्चन है। बस वहां पर क्या करना है, हैंगिंग स्टाइल लिखना है आपको, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला वर्क हमारा क्या होता है, स्केल एज्यूम करने का। स्केल, तो मैं स्केल ले लेता हूँ वन रेशियो टेन की। वन रेशियो टेन की मैंने स्केल ली। सेम वर्क ऐसे ही करना है जो हम ऑलरेडी सभी क्वेश्चन में करके आ रहे हैं, ठीक है। जो हम पहले क्वेश्चनों में करके आ रहे हैं हमें सेम वर्क वही करना है। तो अब मैं यहाँ पर ले लेता हूँ जो हमारा फ्रेम का साइज है वन पॉइंट टू जीरो मीटर, मैं इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूं तो इसको चेंज कर लेता हूं मैं one hundred twenty centimetre divided by ten, तो मेरे पास कितना है ट्वेल्व सेंटीमीटर। ऐसे ही मेरे पास है two point one zero metre, multiply hundred से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास टू हंड्रेड टेन सेंटीमीटर आ गया, डिवाइडेड बाई टेन, तो मेरे पास कितना आ गया ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। देखो ये मैं जल्दी से क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये ऑलरेडी मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको करना है, आपको यहाँ पर करना है स्केल को कीजिए जीरो पर सेट। जीरो पर सेट करने के बाद आपने यहाँ पर एक फ्लोर लेवल लिया। फ्लोर लेवल लेने के बाद आपने लिया ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। कितना लिया, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। तो ट्वेंटी वन सेंटीमीटर ऊपर लेकर जाइए, तो ये आपने ट्वेंटी वन सेंटीमीटर लिया, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। अब आपको लेना है ट्वेल्व सेंटीमीटर, तो आपने ट्वेल्व सेंटीमीटर लिया, ट्वेल्व सेंटीमीटर, तो ये आपने ट्वेल्व सेंटीमीटर लिया और ये आपने फ्रेम का टोटल विड्थ और टोटल हाइट शो की, टोटल विड्थ और टोटल हाइट आपने शो की। इसको मैं रफ कर देता हूं। अब हम देखते हैं वर्टिकल पोस्ट। वर्टिकल पोस्ट और वर्टिकल हाइट सेम साइज है, तो जो आपको दिखाई देगा एट्टी एम एम दिखाई देगा। कितना दिखाई देगा, एट्टी एम एम। एट्टी को आपने डिवाइड किया टेन से, तो आपके पास कितना आया, एट एम एम आया। कितना आया, एट एम एम। तो एट एम एम आप यहाँ पर ले लीजिए, एट एम एम। तो एट एम एम आपने, एट एम एम आपने लिया और इसको लेकर जाइए ऊपर, वर्टिकल पोस्ट को ऊपर लेकर जाइए ऐसे। वर्टिकल पोस्ट आप ऐसे ऊपर लेकर गए, ठीक है। अब ऐसे ही हेड ले लीजिए, हेड भी आपने एट एम एम लिया, हेड भी आपने एट एम एम लिया और इस साइड से वर्टिकल पोस्ट भी आपने एट एम एम लिया, वर्टिकल पोस्ट भी आपने एट एम एम लिया। तो ये वर्टिकल पोस्ट है आपका, वर्टिकल पोस्ट, यहाँ से मैं इसको रब कर देता हूँ। ठीक, अब मैं क्या निकाल देता हूँ, हॉर्न निकाल देता हूँ। हॉर्न मैं ले रहा हूँ one hundred fifty M M, one hundred fifty divided by ten, तो कितना आया, फिफ्टीन एम एम आया। फिफ्टीन एम एम का मतलब वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का मैं हॉर्न ले लेता हूँ इस साइड। वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का मैंने हॉर्न लिया, वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का मैंने हॉर्न लिया और इसको यहाँ पर रब किया। सेम वर्क मैंने इस साइड किया, वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का मैंने हॉर्न लिया, क्या ले लेता हूँ, हॉर्न, और इसको मैंने यहाँ पर मिलाया, इसको किया मैंने रफ। अब मैं क्या शो कर देता हूँ, रिबेट। रिबेट नहीं मैंने दिखाई यहाँ पर, मैं रिबेट शो कर दिखा देता हूँ। क्या दिखा देता हूँ, रिबेट। रिबेट, रिबेट में लेता हूँ forty M M multiply fifteen M M, तो फिफ्टीन एम एम मैंने रिबेट लिया, फिफ्टीन एम एम, फिफ्टीन एम एम को मैंने डिवाइड किया टेन से, तो मेरे पास वन पॉइंट फाइव एम एम आ गया। वन पॉइंट फाइव एम एम का मैंने रिबेट यहाँ पर शो किया, तो आइए और यहाँ पर रिबेट शो कर दीजिए। यहाँ तक मैंने वन पॉइंट फाइव एम एम लिया और रिबेट शो किया। और रिबेट में कैसे शो करता हूँ, डॉटेड शो करता हूँ। रिबेट में कैसे शो करता हूँ, डॉटेड शो करता हूँ रिबेट को मैं। तो रिबेट मैंने डॉटेड शो किया, तो ऐसा रिबेट शो कर दीजिए। तो ऐसा आपने रिबेट शो किया, ठीक है। तो ऐसा आपने रिबेट शो किया। ऐसे ही ऊपर आइए, यहाँ पर आइए, one point five, one point five M M लीजिए और रिबेट शो कीजिए। ऐसे डॉटेड आपने शो किया। ऐसे ही वन पॉइंट फाइव एम एम इस साइड लीजिए और रिबेट शो कीजिए। वन पॉइंट फाइव एम एम लीजिए और रिबेट को शो कीजिए। तो डॉटेड आपने ऐसे दिखानी है, डॉटेड आपने ऐसे दिखानी है, ठीक है। तो ये आपका क्या कंप्लीट हो जाता है, ये आपका फ्रेम कंप्लीट हो जाता है। फ्रेम कंप्लीट होने के बाद अब आप क्या दिखाएँगे, अब आप इसका मिड पॉइंट पकड़ेंगे, मिड पॉइंट पकड़ेंगे क्योंकि डबल लीप डोर बनाएँगे। यहाँ पर आप जो ग्लास डोर बना रहे हो वो डबल लीप डोर बनाएँगे। तो ग्लास डोर को डबल लीप दिखाने के लिए आपका था ट्वेल्व सेंटीमीटर, ये कितना था आपका ट्वेल्व सेंटीमीटर, ये आपका ट्वेल्व सेंटीमीटर था। तो ट्वेल्व सेंटीमीटर का आपने हाफ किया, आपने क्या किया, ट्वेल्व सेंटीमीटर का किया हाफ। हाफ करने के बाद यहाँ से आपने की लाइन ड्रॉ, ऐसे एक पल्ला इस साइड का, एक पल्ला इस साइड का, ठीक है। और यहाँ पर भी रिबेट शो कर दो आप, यहाँ पर भी रिबेट शो कर दीजिए क्योंकि एक साइड अंदर यहाँ पर भी आपको रिबेट बनानी होती है, ठीक है। तो ऐसा डॉटेड बना दीजिए, ऐसा डॉटेड बना दीजिए, ठीक है। तो आपने ऐसा डॉटेड यहाँ पर ड्रॉ किया, क्लियर है? तो रिबेट बनाने के बाद अब देखिए, अब आपके पास एक पल्ला ये हो गया, एक पल्ला ये हो गया, दो पल्ले हो गए। अब इस साइड में और इस साइड में क्या बनेगी, हैंगिंग स्टाइल, ठीक है, जो मैंने वहां पर आपको मीटिंग स्टाइल बोल दी थी। क्या, अब इधर आपकी वर्टिकल पोस्ट, इस वर्टिकल पोस्ट की साइड में क्या बनाएंगे आप, हैंगिंग स्टाइल। क्या बनाएंगे, हैंगिंग स्टाइल। और मिड पॉइंट पर आप क्या बनाते हो, मीटिंग स्टाइल। मिड पॉइंट पर आप क्या बनाते हो, मीटिंग स्टाइल बनाते हो। बस ये थोड़ा सा चेंज था और कुछ नहीं, और सब सेम ऐसे ही बनना है। कितना है हैंगिंग और मीटिंग स्टाइल, हंड्रेड एम एम का, हंड्रेड डिवाइडेड बाय टेन, तो आपके पास आया टेन एम एम। टेन एम एम का, का मतलब वन सेंटीमीटर, टेन एम एम का मतलब वन सेंटीमीटर। तो वन सेंटीमीटर आपने इस साइड लिया, वन सेंटीमीटर, तो वन सेंटीमीटर आपने इस साइड लिया और हैंगिंग स्टाइल बनाया, और हैंगिंग स्टाइल ये यहाँ ऊपर तक ड्रॉ किया, ठीक है। हैंगिंग स्टाइल आपने ऊपर तक ड्रॉ किया। ऐसे ही इस साइड भी आपने वन सेंटीमीटर मतलब हैंगिंग स्टाइल लिया वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर आपने हैंगिंग स्टाइल लिया और ये ड्रॉ की ऊपर तक हैंगिंग स्टाइल। अब मिड पॉइंट पर इसी साइज की क्या बनानी है आपको, मीटिंग स्टाइल। एक मीटिंग स्टाइल आपको इस साइड बनानी है, मीटिंग स्टाइल। तो मीटिंग स्टाइल बनाइए, ये आपका मीटिंग स्टाइल है, ये आपका मीटिंग स्टाइल है, तो ये मीटिंग स्टाइल हो गया वन सेंटीमीटर का। और वन सेंटीमीटर आपने इस साइड लिया और क्या दिखाया, मीटिंग स्टाइल बनाया। वन सेंटीमीटर आपने इस साइड लिया और मीटिंग स्टाइल बनाया, ठीक है। अब टॉप रेल, टॉप रेल भी आपका हंड्रेड एम एम यानी कि वन सेंटीमीटर, टॉप रेल भी आपका हंड्रेड एम एम यानी कि one centimetre, top rail, top rail. अब देख लेते हैं bottom rail, bottom rail two hundred M M यानी कि टू सेंटीमीटर, टू हंड्रेड एम एम यानी कि टू सेंटीमीटर। तो टू सेंटीमीटर आपने क्या दिखाया, बॉटम रेल दिखाया, बॉटम रेल दिखाया। अब लॉक रेल हम कहाँ बनाएंगे, लॉक रेल हम बनाते हैं, लॉक रेल हम बनाते हैं वन मीटर हाइट पर, बॉटम से वन मीटर हाइट पर। वन मीटर को मैंने हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो हंड्रेड सेंटीमीटर मेरे पास आ गया, डिवाइडेड बाई टेन, तो आपके पास कितना आया, टेन सेंटीमीटर। तो बॉटम से आपने टेन सेंटीमीटर की ऊपर हाइट ली, बॉटम से आपने टेन सेंटीमीटर ऊपर हाइट ली। हाइट लेने के बाद आपने यहाँ पर ये बनाया लॉक। लॉक बनाने के बाद आप कितना ले रहे हैं, लॉक रेल टू हंड्रेड एम एम यानी कि वन सेंटीमीटर नीचे पॉइंट मार्क कीजिए और वन सेंटीमीटर ऊपर पॉइंट मार्क कीजिए और क्या बना दो, यहाँ पर लॉक रेल बना दीजिए, ठीक है। ये पॉइंट मार्क किए थे ना, तो लॉक रेल बना दीजिए। इस लॉक से मैंने वन सेंटीमीटर ऊपर और वन सेंटीमीटर नीचे लिया है और ये मेरे क्या बन गया, लॉक रेल बन गया, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं ना। तो हमारे बीच में ये बच गए, तो हम इसमें क्या शो करेंगे, ग्लास सिंबल शो करेंगे। और ग्लास सिंबल शो करने के लिए पहले आप क्या करते हैं, उसकी, उसको ग्लास को फिट करने के लिए उसकी बाउंड्री बना देते हैं दो दो एम एम की। क्या बना देते हैं, दो दो एम एम की बाउंड्री बना देते हैं। तो यहां पर आइए, आपने दो एम एम लिया, ऐसे ही इसको नीचे लेकर आइए, ऐसे ही आप इसको नीचे लेकर आए दो एम एम। इस साइड भी ऐसे ही लेना है आपको, इस साइड भी आपको दो एम एम ऐसे लेना है और यहाँ पर भी इसको नीचे लेकर आइए दो एम एम। सेम वर्क यहाँ पर करना है आपको, जो बीच के पोर्शन बच गया है ग्लास आपको दिखाने हैं तो आपको ग्लास के सिंबल शो करेंगे दो एम एम और दो एम एम, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर इस साइड लेकर आइए, इस साइड भी आपने दो एम एम लिया और दो एम एम लिया, सॉरी ये इधर से इसके मिल गया है, क्या हो गया, इससे मिल गया, तो ठीक है दोबारा से हम बना देते हैं। कितना लेना है आपको, दो एम एम लेना है, दो एम एम लेना है, ठीक है। अब इसको ऊपर से मिला दीजिए, यहाँ पर ऐसे ही नीचे से मिला दीजिए दो एम एम, ऐसे ही यहाँ पर मिलाइए दो एम एम, ऐसे ही यहाँ पर मिलाइए दो एम एम, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको सिंबल शो करने हैं, ग्लास सिंबल। तो ग्लास सिंबल शो कर दीजिए। इसमें क्या करना है, ग्लास सिंबल। ग्लास सिंबल कैसे शो करते हैं हम, ग्लास सिंबल करते हैं हम बड़ी लाइन, फिर उससे छोटी लाइन, फिर उससे छोटी लाइन, फिर उससे छोटी लाइन, फिर डॉट। ऐसे ही ये बड़ी लाइन थी, फिर उससे छोटी लाइन, उससे छोटी लाइन, ठीक है, फिर उससे छोटी लाइन, फिर डॉट। ये हमारे ग्लास सिंबल होते हैं। ऐसे ही यहाँ पर करिए, एक बड़ी लाइन, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर डॉट। ऐसे ही बड़ी लाइन थी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर डॉट। ऐसे ही यहाँ पर आइए, एक बड़ी लाइन ड्रॉ कीजिए, फिर उससे छोटी बनाइए, फिर उससे छोटी बनाइए, फिर उससे छोटी, फिर डॉट। फिर यहाँ पर उससे छोटी लाइन, उससे छोटी लाइन, उससे छोटी लाइन और डॉट। ऐसे ही यहाँ पर आइए, ये ग्लास सिंबल है, बड़ी लाइन, फिर उससे छोटी लाइन, फिर उससे छोटी लाइन, फिर उससे छोटी लाइन, फिर डॉट। ऐसे ही यहाँ पर बड़ी लाइन थी, फिर उससे छोटी लाइन, फिर उससे छोटी लाइन, फिर उससे छोटी लाइन, फिर डॉट। तो ये आपके क्या बन गए, यहाँ पर ग्लास सिंबल आपने शो कर दिए है। तो ये आपका कंप्लीट क्या बन जाता है, ये front elevation बन जाता है। front elevation बनता है fully glazed door का, नीचे भी ग्लास ऊपर भी ग्लास, ठीक है। fully glazed door का ये क्या बन जाता है, front elevation. तो यहाँ पर आप क्या शो कर सकते हो, साइज शो कर सकते हो। यहाँ पर क्या शो कर सकते हो, साइज। ये आपका है टोटल विड्थ है डोर फ्रेम की, कितनी डोर फ्रेम की टोटल विड्थ आपकी कितनी है, 1.2 मीटर, 1.2 मीटर। ये कितनी है, 1.2 मीटर, ठीक है। और ये आपकी क्या है, यहाँ पर ये है आपकी टोटल हाइट, डोर फ्रेम की टोटल हाइट क्या है, टोटल हाइट है two point two point one metre, two point one zero metre, ये हो गई ये, ठीक है। ये आपका क्या है, हॉर्न, ये आपका क्या है 115 एम एम का, 115 एम एम का, 115 एम एम का क्या है, हॉर्न, ये हॉर्न है, ठीक है। और ये आपकी क्या है, रिबेट, ये है आपकी रिबेट, रिबेट का साइज है आपका 40 एम एम मल्टीप्लाई 15 एम एम, ठीक है। ये आपका क्या है, वर्टिकल पोस्ट, ये है आपका vertical post, vertical post size 80 M M into hundred M M vertical post. और ये आपका क्या है, हेड, ये है आपका हेड, साइज क्या है 80 मल्टीप्लाई 100 एम एम, ठीक है। तो ये कुछ चीजें आपको यहाँ पर लिखनी थी। बॉटम रेल, टॉप रेल सब हम इसमें दिखा देंगे वाई वाई सेक्शन में, वो यानी कि वर्टिकल सेक्शन में। हमें क्या बनाना है, सेक्शनल प्लान भी बनाना है। पहले हम वर्टिकल सेक्शन देख लेते हैं, क्या देख लेते हैं, वर्टिकल सेक्शन। तो मैं वर्टिकल सेक्शन देखने के लिए मैं इसको यहाँ से कट करता हूँ। मैंने इसको कहाँ से कट किया, ऐसे कट कर रहा हूँ मैं, इसका वाई वाई सेक्शन बनाएंगे हम। ऐसे मैंने इसको कट किया, क्या किया मैंने, इसको ऐसे कट किया। ऐसे कट करने के बाद मैं क्या करूंगा, इसकी प्रोजेक्शन लाइन लेकर आऊंगा। मैंने इधर से क्या किया, रफ, मैं इसको रफ कर देता हूं। रफ करने के बाद मैंने क्या किया, प्रोजेक्शन लाइन लेकर आया मैं, ठीक। स्केल को कीजिए सेट, स्केल को सेट कीजिए। सेट करने के बाद यहां से मैं इसकी प्रोजेक्शन लाइन लेकर गया, यहां से भी मैं इसकी प्रोजेक्शन लाइन, हेड है ना जो मेरे पास, जो हेड है, हेड की प्रोजेक्शन लेकर लाइन लेकर गया, और रिबेट है, रिबेट की प्रोजेक्शन लाइन भी मैं ऐसे लेकर आया, ठीक है। तो मैं इस साइड से इसको क्या कर देता हूँ, यहाँ पर मिला देता हूँ। इस साइड से मैंने इसको ऐसे मिलाया, ऐसे मैंने इस साइड से इसको मिलाया, और नीचे से जो हमारा फ्लोर लेवल था, फ्लोर लेवल से भी मैं लाइन ड्रॉ की ऐसे, फ्लोर लेवल से मैंने इसको लाइन ड्रॉ की। अब मेरा जो इस साइड का पोर्शन है मैं इसको कर देता हूँ रफ। रफ करने के बाद अब देखो ये मेरा पास कितना है, एट्टी एम एम, कितना है हेड का, एट्टी एम एम, एट्टी एम एम मेरे को दिख रहा है। अब हंड्रेड एम एम मैं ऊपर दिखाऊंगा, हंड्रेड को मैंने डिवाइड किया टेन से, टेन से डिवाइड करने के बाद टेन एम एम आया, टेन का मतलब वन सेंटीमीटर, तो वन सेंटीमीटर मैंने ऊपर की साइड लिया, वन सेंटीमीटर मैंने क्या लिया ऊपर की साइड। वन सेंटीमीटर लेने के बाद आपको मिलाना है इसको रिबेट तक। अब रिबेट तक मिलाने के बाद ये आपके पास फिफ्टीन एम एम बच रहा है, रिबेट में कितना बच रहा है, फिफ्टीन एम एम। तो आपको कितना लेना है, लीफ के लिए फोर्टी एम एम लेना है। तो फोर्टी एम एम को आपने डिवाइड किया टेन से, तो आपके पास कितना है, फोर एम एम आया। तो फोर एम एम क्या आप ऐसे चलेंगे आगे की साइड में, फोर एम एम कैसे चलेंगे आप, यहाँ से फोर एम एम चलेंगे, तो ये आपने फोर एम एम चले, यहाँ पर फोर एम एम चले ये, और इसको मिला दिया नीचे ऐसे, ठीक है, ये आपका किसका पल्ले की थिकनेस काट रहे हो आप, इसमें पल्ले की थिकनेस काट रहे हो, तो इसको आप करेंगे रफ, यहाँ से भी और यहाँ से भी। अब देखो ये जो कटी हुई है पोर्शन, ये किसकी है, पल्ले की थिकनेस है आपकी। किसकी थिकनेस है, जो ये आपकी कटी है ये पल्ले की थिकनेस है। तो यहाँ पर आप पल्ला फिट करेंगे, तो आप यहाँ पर पल्ला मतलब लीफ फिट करेंगे। यहाँ पर आप जो fully glazed door का लीफ है, पल्ला है, वो फिट करेंगे। तो इधर से भी मैंने इस, इसको भी रफ किया। अब देखो ये आपका है वुडन, ये है तो वुडन, तो आप इसमें वुडन सिंबल ऐसे शो कर देंगे। ठीक है, वुडन सिंबल आप इसमें ऐसे शो कर देंगे। शो करने के बाद अब आपको क्या दिखाई दे रहा है, इस लीफ में, इस पल्ले में सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है आपको टॉप रेल, तो ये आपको दिखाई दिया टॉप रेल। यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, लॉक रेल। यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, लॉक रेल, तो लॉक रेल बनाइए, ये लॉक रेल बनाया। अब नीचे बॉटम में आपको क्या दिखाई दे रहा है, नीचे बॉटम में आपको दिखाई दे रहा है बॉटम रेल। तो ये भी आपका कैसा है, वुडन है। ये टॉप रेल कैसा है, लकड़ी का है, जिसमें हम आपको ग्लास के पैनल फिट कर रहे हैं। ये आपका लॉक रेल है, ये भी वुडन है, तो इसमें सिंबल शो कर दीजिए लकड़ी के। और ये बॉटम रेल भी आपका क्या है, वुडन है। बॉटम रेल भी आपका कैसा है, वुडन है। अब ये जो पैनल है ये कैसे है, ग्लास पैनल है, तो इसमें ग्लास सिंबल शो करेंगे। और ग्लास सिंबल हम क्या करते हैं, जो ये इसका मिड पॉइंट पकड़ेंगे और एक लाइन यहाँ पर ड्रॉ करेंगे, एक लाइन जस्ट इससे इक्वल ऐसे ड्रॉ करेंगे। तो ये सिंबल किसका है, ग्लास का सिंबल है। किसका सिंबल है, ग्लास का। तो मिड पॉइंट पर शो करते हैं। अब एक लाइन हमने यहाँ पर ड्रॉ की, अब एक लाइन मैंने आगे ऐसे ड्रॉ की, तो ये सिंबल किसकी है, ग्लास सिंबल है। तो हम यहाँ पर अब क्या शो करेंगे, इनकी जो पॉइंट है वो सारे के सारे मार्क कर देंगे। जैसे ये आपका क्या है, ये आपका head, head size 80 M M multiply 100 M. ये आपका क्या है, टॉप रेल। ये आपका क्या है, टॉप रेल। ये है आपका टॉप रेल, साइज 100 एम एम मल्टीप्लाई आपकी 40 एम एम। ठीक है, ये आपका क्या है, पैनल। ये क्या है आपका पैनल। ठीक, ये आपका पैनल हो गया। ये आपका क्या है, लॉक रेल। ये आपका क्या है, lock rail, size 200 M M multiply 40 M M. ठीक है, और ये आपका क्या है यहाँ पर, ये आपका क्या है यहाँ पर, bottom rail, bottom rail size 200 M M multiply 40 M M. और बीच में ये आपका क्या है, पैनल। कैसा, ग्लास पैनल। तो लिख देना यहाँ पर ग्लास पैनल, यहाँ पर भी लिख देना कैसा पैनल है, ग्लास पैनल। तो ये आपका ग्लास पैनल है, ठीक है। तो ये आपने क्या बनाया यहाँ पर, वाई वाई सेक्शन, या आप बोल सकते हो वर्टिकल सेक्शन, ठीक है। अब इस वर्टिकल सेक्शन के ऊपर यहाँ पर हम क्या करते हैं, कंक्रीटिंग करते हैं, यानी कि कंक्रीटिंग किसकी करते हैं, लिंटल डालते हैं। जो आपका ये है ऊपर हेड, हेड के ऊपर क्या डलता है, लिंटल डलता है। लिंटल की आप थिकनेस कितनी लेते हैं, 15 सेंटीमीटर की। कितनी लेते हैं, 15 सेंटीमीटर डिवाइडेड बाय 10, तो 1.5 सेंटीमीटर का आप लिंटल डालेंगे इसके ऊपर। तो आपने इसके ऊपर, स्केल को मैं सेट कर देता हूँ, ये तिरछी हो रही है, इसके ऊपर मैंने लिंटल डाला, ये क्या डाला मैंने, लिंटल, ये मैंने लिंटल डाला इसके ऊपर, ऐसे ऐसे लिंटल डाला, और कंक्रीटिंग इसमें मैंने सो की, कंक्रीटिंग इसमें मैंने ऐसे ऐसे मैंने कंक्रीटिंग सो की और डॉट डॉट ऐसे कर दिया। और लिंटल के ऊपर क्या करते हैं आप, ब्रिक पोर्शन रहता है आपका, लिंटल के ऊपर आपका ब्रिक पोर्शन रहता है, और इसको कर दीजिए यहाँ से जिग जैक फॉर्म में ऐसे कट, और 45 डिग्री पर कर दीजिए इसमें हैचिंग। 45 डिग्री पर इसमें क्या कर दो, हैचिंग कर दो, ब्रिक हैचिंग। 45 डिग्री पर आपने इसमें क्या की, ब्रिक हैचिंग ऐसे की, 45 डिग्री पर आपने इसमें ब्रिक हैचिंग की। तो ये ब्रिक हैचिंग कर दी। ये था आपका वाई वाई सेक्शन। अब आपको बनाना है एक्स एक्स सेक्शन। क्या बनाना है, एक्स एक्स सेक्शन, यानी कि प्लान, सेक्शनल प्लान। तो आपने इसको ऐसे कट किया, तो आपने इसको ऐसे कट किया, ठीक है। कट करने के बाद अब क्या करेंगे आप, प्रोजेक्शन लाइन लेकर जाएंगे ऊपर। देखो ये है आपका हैंगिंग स्टाइल, ये क्या है आपका हैंगिंग स्टाइल, ये आपका क्या है हैंगिंग स्टाइल। और ये क्या है, ये है मीटिंग स्टाइल, ये क्या है आपका मीटिंग स्टाइल, मीटिंग स्टाइल, ठीक है। तो मीटिंग स्टाइल आपका ये है, ये आपका हैंगिंग स्टाइल है, तो ये ध्यान रखना। बस ये आपको चेंज करना था और सारी चीजें वो रहेगी। अब आप क्या करेंगे, इसकी प्रोजेक्शन लाइन ऊपर लेकर जाइए, ये प्रोजेक्शन लाइन इसकी ऊपर लेकर गए। अब यहाँ पर आपका रिबेट है, रिबेट की भी आप डॉटेड लाइन ऐसे ड्रॉ कर दी। ऐसे ही इस साइड से आइए, यहाँ पर आए, प्रोजेक्शन लाइन आप ऊपर लेकर गए, प्रोजेक्शन लाइन आप ऊपर लेकर गए, ये रिबेट है आपकी। अब रिबेट की भी डॉटेड लाइन आपने ऐसे ड्रॉ की। यहाँ नीचे से मैं इसको ऐसा कट कर देता हूँ, मैंने इसको यहाँ पर कट किया तो मैं इसको रब भी कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो 8 सेंटीमीटर ऑलरेडी है, ये आपका कितना जाएगा, 1 सेंटीमीटर जाएगा। ये आपका 1 सेंटीमीटर पर पॉइंट आपने मार्क किया, इसको लेकर आए रिबेट तक। रिबेट तक लेने के बाद आपको 4 एम एम आप ऐसे चलेंगे, 4 एम एम आप ऐसे चले, ऐसे ही यहाँ पर आइए, आपने 1 सेंटीमीटर ऊपर लेके बाद यहाँ रिबेट तक मिला, रिबेट तक मिलाने के बाद 1 सेंटीमीटर चले ऐसे, और जो एक्स्ट्रा है आपका इसको रब कर दीजिए, इसको आपने रब किया, इस साइड से भी आपने इसको रब किया, ये आपने रब किया। ये आपका क्या है, हेड का, तो इसमें सिंबल शो कर दीजिए, वुडन सिंबल, ठीक है। तो आपने वुडन सिंबल इसमें शो किए। अब ये बीच, बीच का पोर्शन क्या बच गया आपका, पल्ले का बच गया। तो इसमें आप क्या करेंगे, फिट करेंगे लीफ, ठीक है। अब देखो इस साइड से क्या जाएगा आपका, हैंगिंग स्टाइल, इस साइड से भी आपका क्या जाएगा, हैंगिंग स्टाइल। देखो मैं इसको क्या बोल रहा था पहले, मीटिंग स्टाइल। ये स्टाइल कैसा होता है, हैंगिंग स्टाइल होता है। साइड में कैसा होता है, हैंगिंग स्टाइल। और मिड पॉइंट पर कौन सा स्टाइल होता है आपका, मीटिंग स्टाइल। तो बस ये चेंज करना था आपको। ये कैसा स्टाइल है आपका, ये है आपका मीटिंग स्टाइल, ये है आपका यहाँ पर मीटिंग स्टाइल। और ये क्या कटी हुई है इसमें, रिबेट, ठीक। तो ये कैसी है आप, तो वुडन है तो वुडन सिंबल ऐसा शो कर दीजिए, ये वुडन है तो वुडन सिंबल इसमें ऐसा शो कर दीजिए। ये भी पोर्शन कैसा है, वुडन है तो वुडन सिंबल इसमें ऐसे शो कर दीजिए, ठीक है। और ये पोर्शन क्या बच गया आपका, ग्लास पैनल का। तो ग्लास पैनल के लिए आप क्या सिंबल होते हैं, ये लाइन दो ड्रॉ कीजिए ऐसे ऐसे आपको दो लाइन ड्रॉ करनी है। ये आपका क्या है, ग्लास पैनल है, ये आपका क्या है, ग्लास पैनल। तो ये ग्लास पैनल हो गया। तो ऐसा आपका क्या कंप्लीट होता है, सेक्शनल प्लान कंप्लीट होता है। दोनों साइड में क्या दिखाएंगे आप, वॉल दिखाएंगे। वॉल कितनी लेते हैं आप, 30 सेंटीमीटर की। 30 सेंटीमीटर को जब आपने 10 से डिवाइड किया तो 3 सेंटीमीटर आया, यानी कि 3 सेंटीमीटर की आप क्या दिखाएंगे, वॉल दिखाएंगे। कितनी, 3 सेंटीमीटर की। तो आपने 3 सेंटीमीटर की क्या दिखाई यहाँ पर, वॉल दिखाई। तो 1 सेंटीमीटर इस साइड लीजिए और 1 सेंटीमीटर आप ऊपर लीजिए, और आगे आप कितना भी लेके जा सकते हो, आगे आप कितना भी लेके जा सकते हो। इसको जिगजैग फॉर्म में यहाँ पर कट कर दीजिए ऐसे, ठीक है। ऐसे ही इस साइड लीजिए, 1 सेंटीमीटर आपने इस साइड लिया, 1 सेंटीमीटर आपने ऊपर की साइड लिया और आगे लेकर गए। आगे आप कितना भी लेकर जा सकते हो क्योंकि ब्रिक पोर्शन है, ठीक है। इसको जिगजैग फॉर्म में यहाँ पर कट कर दीजिए, ओके। इसमें 45 डिग्री पर ब्रिक सिंबल शो कर दो। 45 डिग्री पर आपने क्या किए, ब्रिक सिंबल यहाँ पर शो किए, ऐसे ब्रिक सिंबल शो कर दीजिए 45 डिग्री पर, ऐसे 45 डिग्री पर ब्रिक सिंबल शो कर दीजिए। ऐसे ही यहाँ पर कीजिए, ऐसे ही यहाँ पर कीजिए, ब्रिक सिंबल शो कीजिए, ऐसे ऐसे ब्रिक सिंबल आपने शो किए, ठीक है। तो ये आपका क्या बन जाता है, ये बन जाता है आपका सेक्शनल प्लान। क्या बन जाता है, सेक्शनल प्लान। ये आपको पूछा गया था। अब इसमें आप शो कर सकते हैं, ये आपका क्या है, हैंगिंग स्टाइल। ये आप क्या है, हैंगिंग। ये मैंने मीटिंग लिख दिया था, तो आपको ये क्या लिखना है, हैंगिंग लिखना है, हैंगिंग स्टाइल, ये क्या है आपका हैंगिंग स्टाइल। इस साइड भी आपका क्या है, हैंगिंग स्टाइल, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, ये मैंने मीटिंग लिख दिया था तो हैंगिंग लिखना है आपको, ये हैंगिंग स्टाइल, ठीक है। और ये होते हैं मीटिंग स्टाइल आपके, ये क्या है आपका, ये और ये दोनों के दोनों क्या है आपके मीटिंग स्टाइल। तो मैं यहाँ पर ऐसे लिख दूं मीटिंग स्टाइल, ये आपका क्या है मीटिंग स्टाइल, और बीच में आपके क्या है ग्लास पैनल है, बीच में आपके क्या है ग्लास पैनल। तो ऐसा आपका fully glass door, fully glass door क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। फुल्ली ग्लास डोर का क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है। ये आपका क्या है, ये है आपका front elevation, front elevation, front elevation किसका, फुल्ली ग्लास डोर का, किसका, फुल्ली ग्लास डोर का, फुल्ली ग्लास डोर का। ये क्या हो गया आपका, आपका फुल्ली ग्लास डोर का front elevation, Y Y section vertical elevation, और आपका ये क्या है सेक्शनल प्लान, ठीक है। तो ऐसा आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। सारे क्वेश्चन आपके ऑलरेडी ऐसे ही चलते रहेंगे, बस ऐसे ही आपको ये सेक्शन बना के दिखाना है, ये सेक्शन बना के दिखाना है, front elevation बना के दिखाना है, ठीक है। तो चलिए अब हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में हम आपको क्वेश्चन कराएंगे ग्लास विद पैनल डोर, जिसमें आपका ग्लास भी होंगे और पैनल भी होगा, ठीक है। दोनों चीज हम मिक्स करके आपको नेक्स्ट क्वेश्चन कराएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, अभी के लिए thank you.